गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज के मेरे इस वीडियो क्लास में हम लोग किशोरावस्था में पोषण क्यों महत्वपूर्ण है और स्पेशली किशोरावस्था की गर्ल्स के लिए Nutrition का क्या रोल रहता है, क्यों ज़रूरी है और कौन से पौष्टिक तत्व की मांग इस अवस्था में बढ़ती है, इसी और क्यों बढ़ती है, किस तरह की बॉडी चेंजेस आते हैं, मेन कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं और उन चेंजेस जो कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उसके साथ में न्यूट्रिशनल मांग या न्यूट्रिशनल जो बॉडी की रिक्वायरमेंट होती है उसमें क्या फोकस करना चाहिए, ये एक बहुत महत्वपूर्ण होता है क्योंकि किशोरावस्था पूरे लाइफ स्पान की एक महत्वपूर्ण अवस्था होती है। जब हम किशोरावस्था की बात करते हैं तो किशोरावस्था आपने आ, मेरे पूर्व क्लासेस में या बीए की फर्स्ट ईयर की क्लासेस में आपने पढ़ा है कि पूरा का पूरा ह्यूमन बीइंग का लाइफ स्पान अलग अलग स्टेजेस में होकर गुजरता है, यानी इन्फेंसी, चाइल्डहुड, यानी infancy zero to two years का पीरियड होता है, ज़ीरो टू टू यानी बर्थ से लेके दो वर्ष तक का। नेक्स्ट जो होता है वो अर्ली चाइल्डहुड का पीरियड होता है। Early childhood period three years to लेकर ट्वेल्व इयर्स तक का टाइम होता है, यानी थ्री टू सिक्स इयर्स का जो टाइम होता है अर्ली चाइल्डहुड का होता है और सिक्स टू ट्वेल्व इयर्स का जो टाइम होता है वो लेट चाइल्डहुड का होता है। लेकिन ट्वेल्व इयर्स के बाद में किशोरावस्था प्रारंभ होती है जो ट्वेंटी वन इयर्स तक पूरी की पूरी रहती है। इन जो लाइफ स्पान की स्टेजेस होती हैं इनमें विकास की गति अलग-अलग तरह से होती है। कुछ अवस्थाओं में विकास की गति अधिक तीव्र होती है, किसी में मध्य होती है। जब हम किशोरावस्था पे फोकस कर रहे हैं, तो किशोरावस्था क्या है? किशोर, किशोरावस्था यानी after twelve years late childhood complete होने के बाद में प्रारंभ होती है और ये अवस्था परिवर्तनों की अवस्था होती है।
इसका शाब्दिक जब हम अर्थ में हमारा फोकस होता है तो एडोलसेंस एक लैटिन वर्ड है, एडोल्सर से बना होता है और जिसका अभिप्राय होता है परिपक्वता की ओर बढ़ना, मेच्योरिटी की तरफ बढ़ना। किशोरावस्था में विकास की गति बहुत तेज होती है और बालक या बालिका में एक मेच्योरिटी, परिपक्वता आने लगती है। Physical as well as sexual changes जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से इस अवस्था में होते हैं। जब हम लड़के और लड़कियों के कंपैरिजन की बात करते हैं तो लड़कियों का जो शारीरिक विकास होता है या परिपक्वता होती है वो लड़कों की अपेक्षा अधिक तेज़ी से आता है। इसके साथ ही उसमें शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक जो चाइल्डहुड जो इमोशंस होते हैं उनकी समाप्ति होती है और एक mature physical, mental, emotional changes उसके अंदर आने लगते हैं। यानी पूरे विकास की गति जो होती है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से हो रही होती है। उसके व्यक्ति के जीवन जीने का तरीका, उसको आ, सोचने का तरीका, उनमें परिवर्तन आते हैं और इसके साथ में बच्चों में बहुत सारे उत्साह, उमंग सब होते हैं। लेकिन इसकी, इस अवस्था की अपनी विशेषताएँ होती हैं। विशेष रूप से जब हम गर्ल्स की बात कर रहे हैं तो इस अवस्था में लड़कियों में मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट हो जाता है, बॉडी जो है बॉडी कर्व्स में चेंजेस आने लगता है और उसके कारण से उसका ग्रोथ स्पर्ट भी चेंज होता है। इसके अलावा कुछ चेंजेस जैसे इसमें फिज़िकल, इमोशनल चेंजेस आने लगते हैं, इमोशनली अनस्टेबल होने लगते हैं बच्चे, सेक्सुअल अवेकनिंग का पीरियड भी ये वाला होता है और इसके कारण से बहुत सारे बॉडी की नीड जो होती है, जो सेक्सुअल मैच्योरिटी की जब हम बात कर रहे हैं और मेंस्ट्रुअल साइकिल की हम डिमांड कर रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो उसके कारण से बॉडी से कुछ जो हार्मोनल चेंजेस के कारण से, हार्मोनल जो सिक्रीशंस के कारण से बॉडी से कुछ मंथली जो है मेंस्ट्रुअल साइकिल के साथ में जो है बॉडी से डिस्चार्ज होने, मेंस्ट्रुअल साइकिल के फॉर्म में बॉडी से कुछ चीज़ें बॉडी से डिस्चार्ज होने लगती हैं और उन सब चीज़ों को मेंटेन करने के लिए, उनको रेगुलेट करने के लिए न्यूट्रिशनल डिमांड जो होती है वो बहुत ज़्यादा चेंज हो जाती है, बढ़ जाती है। तो किस तरह की डिमांड बढ़ेगी?
इस समय importance of food during nutritional during adolescent girl. Importance of food during adolescent. Adolescent need energy not only for routine daily activity but also for growth. यानी इस समय जो किशोर लड़कियाँ हैं उसमें ऊर्जा की मांग बढ़ जाती है और ये ऊर्जा की मांग दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति या गतिविधियों को करने के लिए ही नहीं बल्कि वृद्धि के लिए भी बढ़ जाती है। सेकंड है failure to consume a well balanced and adequate diet at this time can potentiality. और यदि इस अवस्था में किसी भी कारण से वो संतुलित आहार या जितनी उनकी पोषक तत्वों की मांग होती है उस समय नहीं ले पाते हैं तो उसके कारण से बॉडी में कुछ तरह के प्रॉब्लम्स आती हैं। नेक्स्ट है retarded physical growth, intellectual capacity and delay sexual, यानी ये बैलेंस डाइट नहीं ले रहे हैं, एडुकेट डाइट नहीं ले रहा है व्यक्ति, तो उसकी फिजिकल ग्रोथ जो होती है वो कम हो जाती है। मेंटल जो कैपेसिटीज़ होती हैं यानी thinking, reasoning, logic, retention, memory, इनमें जो है कमी आने लगती है और सेक्सुअल मैच्योरेशन भी देर से होने लगता है। नेक्स्ट है eating well and eating the right food have long term benefit like better performance. यदि किशोरावस्था में कोई भी लड़की या हम कहें लड़कियाँ, लड़की या लड़के यानी सभी किशोर यदि प्रॉपर बैलेंस डाइट और जो उनको न्यूट्रिशनल, उनकी न्यूट्रिशनल डिमांड को फुलफ़िल करने के लिए जिस तरह का यदि खाना डाइट वो लेते हैं तो उनकी सभी क्षेत्रों में परफॉर्मेंस जो होती है वो काफ़ी बेहतर होती है। जैसे एकेडमिक में, स्पोर्ट्स में, अदर, और बच्चा ज़्यादा एनर्जेटिक रहता है, एंथुजियास्टिक रहता है और वो किसी भी काम को बहुत अच्छे से कर पाता है, आलसी नहीं रहता है, थकान उसको नहीं आएगी। In class and sports better appearance and a complexion that many might envy. और यानी वो किसी भी क्षेत्र में, जैसे खेल में मैंने बताया आपको, एकेडमिक स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में, इवन पढ़ते समय भी उसकी कंसंट्रेशन जो होती है वो ज़्यादा बेहतर रहती है। नेक्स्ट है जैसे इसमें किस किस के तरह का जो है वो चाहिएगा उसको, यानी पूरा आप देखिए इसमें जो है Use saturated and trans fat sugar and salt. Low and monofat dairy products उसको लेने चाहिए। ब्राइट कलर वेजिटेबल्स लेनी चाहिए। Whole enriched and fortified grains and cereals उसको कंज्यूम करने चाहिए। वाटर और लिक्विड्स उसको लेने चाहिए। कैल्शियम, विटामिन डी और बी ट्वेल्व के supplements, dry beans, nuts, fish, poultry, lean meat, eggs, deep coloured fruits को यूज़ कर सकता है। Choose whole grains and fortified food such as brown rice, whole wheat bread and bran cereal. Choose water, fruits, vegetable juices, low and non fat milk भी जो है Adolescent Girl जो है अपनी डाइट में ले सकती हैं। नेक्स्ट है what and how much to eat, यानी कितना और उसको क्या लेना है और कितनी मात्रा में लेना है। फर्स्ट है energy requirement is highly during adolescence and varies according to the level of physical activity of the adolescents. यानी जो इस अवस्था में, किशोरावस्था में कैलोरी की मांग बढ़ जाती है और इस अवस्था में लड़कियों की शारीरिक वजन, लंबाई, क्रियाशीलता के आधार पर कैलोरी की मांग बढ़ती है। इस टाइम में बेसल आधारीय चयापचय दर में वृद्धि हो जाती है और इसके कारण से जैसे आईसीएमआर के अकॉर्डिंगली तेरह से पंद्रह वर्ष की जो लड़कियाँ होती हैं उनको दो हज़ार साठ किलो कैलोरी प्रतिदिन लेनी चाहिए और सोलह से अठारह वर्ष की अवस्था में इसकी मांग जो है मात्रा और थोड़ी बढ़ जाएगी। नेक्स्ट है protein. Protein should provide ten to fifteen percent of total calorie needs. Food contain a high amount of protein products, egg, milk, pulses, soybean and nuts. यानी प्रोटीन की मांग जो होती है वो टोटल जो कैलोरी रिक्वायरमेंट होती है, नीड होती है, उसका दस से पंद्रह परसेंट जो है वो प्रोटीन लेना चाहिए। और प्रोटीन की जो क्वालिटी होती है वो बहुत ज़्यादा उत्तम क्वालिटी की होनी चाहिए। और इनको हम प्रोटीन को एग से, मिल्क से, दालों से, सोयाबीन और जो है सूखे मेवे वगैरह से हम प्रोटीन की डिमांड को फुलफ़िल कर सकते हैं। इस समय प्रोटीन की शारीरिक विकास के लिए, मांसपेशियों के निर्माण के लिए, कोशिकाओं की टूट फूट मरम्मत, नए कोशिकाओं के निर्माण, तंतुओं, हार्मोन निर्माण के लिए भी प्रोटीन की आवश्यकता होती है।
यदि किसी भी कारण से इस एज में यदि गर्ल्स जैसे बच्चे आप लोग यदि प्रॉपर जो है प्रोटीन युक्त आहार नहीं लोगे तो आपकी फिज़िकल ग्रोथ रुक जाएगी, वेट कम हो जाएगा। जैसे कई बार आपने देखा होगा आपके साथ के कुछ गर्ल्स जो है वो डाइटिंग करने स्टार्ट कर जाती हैं तो उनकी वेट गेन नहीं होता है। और जो है कई बार हम जो जैसे आप लोग जो आहार में प्रोटीन ले रहे हैं लेकिन वो जो है हाई क्वालिटी का प्रोटीन नहीं है तो उसका भी प्रभाव जो है उसकी ग्रोथ पे पड़ेगा। इसके अलावा कुछ गर्ल्स जो होती हैं वो क्या करती हैं, एनर्जी कम मात्रा में देने लेने लगती हैं। तो और यदि हम प्रोटीन ले रहे हैं, कैलोरी कम ले रहे हैं तो प्रोटीन ऊर्जा देने का भी काम करने लग जाता है। तो इसलिए पर्याप्त मात्रा में प्रोटीन लेना चाहिए। जैसे आईसीएमआर के अनुसार तेरह से पंद्रह वर्ष में जैसे सेवेंटी ग्राम जो है वो प्रोटीन चाहिए और सोलह से अठारह वर्ष में सेवेंटी एट ग्राम जो है प्रोटीन की आवश्यकता होती है। जैसे प्रोटीन के लिए क्या-क्या लेना है ये आप देख रहे होंगे। नेक्स्ट है fat. Fat provide more calories per unit weight. One kilo calorie per gram compare with protein and carbohydrate four kilo calorie. जैसे वसा का मुख्य काम क्या होता है, ऊर्जा प्रोवा ऊर्जा देना। और एक ग्राम जैसे एक ग्राम यदि हम फैट लेते हैं उससे चार किलो कैलोरी हमें मिलती है। तो इसको भी हमें ध्यान में रखना रखते हुए लेना चाहिए। लेकिन बहुत अधिक वसा का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि वसा से वेट बढ़ेगा, हार्ट डिजीज़ है, हाई बीपी है, बीपी है, डायबिटीज़ है होने की संभावना बढ़ जाती है। Carbohydrates are a major source of energy. Complex carbohydrate also are the primary source of dietary fibre. और नेक्स्ट हमें कार्बोहाइड्रेट्स जो है ऊर्जा के बहुत महत्वपूर्ण सोर्स होते हैं। कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट जो होती हैं वो प्राइमरी सोर्स होते हैं जो है, और उसमें डाइटरी फाइबर्स को ज़्यादा इंक्लूड करना चाहिए। विटामिन्स, विटामिन जो है Pubertal growth need more vitamins, hence adolescents have a recommended dietary allowances for vitamin high than infant and children and almost equal to or a greater level than adult. यानी प्यूबर्टी पीरियड में, यानी प्यूबर्टी मीन्स थर्टीन ईयर यानी ग्रोथ स्टार्ट हो रही है, एडोलसेंट पीरियड जब स्टार्ट हो रहा है उस समय मैक्सिमम अधिकतम विटामिन्स की आवश्यकता होती है और इन विटामिन्स की आवश्यकता शिशु और बाल्यावस्था की अपेक्षा बहुत ज़्यादा होती है। आरडीए के रिकमेंडेड डाइटरी अलाउंसेस में भी ये बात बताई गई है। और ये जो होती है ऑलमोस्ट जो।
एडल्ट बीइंग होते हैं उनके आसपास उसकी आवश्यकता रहती है। विटामिन्स में विटामिन ए जो होता है वो जो है किशोर लड़कियों में 600 माइक्रो यूनिट रेटिनॉल की आवश्यकता होती है। थायमिन भी ज़रूरी होता है और ये साबुत अनाजों में पाया जाता है। तो लड़कियों को जो है one point zero milligram per day thiamine की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट है राइबोफ्लेविन विटामिन्स में ही, और राइबोफ्लेविन भी ग्रोथ एंड डेवलपमेंट के लिए आवश्यक होता है और ये बॉडी को रोग प्रतिरोध, रोगों से बचाने का भी काम करता है। ये साबुत अनाज, तेल, गाजर की पत्तियाँ, साबुत मूंग, सोयाबीन में पाया जाता है और इसको पर्याप्त मात्रा में लेना चाहिए। नाइसिन ये भी पेलाग्रा के बचाव के लिए ज़रूरी होता है। इसके यदि नाइसिन नहीं लिया जाता विटामिन जो है तो इसकी कमी से त्वचा खुरदरी, रफ, शुष्क हो जाती है। फॉलिक एसिड लेना चाहिए, विटामिन बी ट्वेल्व भी लेना चाहिए। यदि विटामिन डी बी ट्वेल्व जो है नहीं लेती हैं गर्ल्स अपने आहार में तो उनके पर्निशियस एनीमिया की संभावना हो जाती है और इस स्थिति में रक्त में लाल रक्त कणिकाओं की मात्रा काफ़ी कम हो जाती है, हीमोग्लोबिन लेवल घट जाता है और इसके लिए ज़रूरी है कि विटामिन बी ट्वेल्व पर्याप्त मात्रा में आहार में लेना चाहिए। ये जो है दूध, दही, मांस, मछली, अंडा में पर्याप्त मात्रा में होता है, इनको अधिक से अधिक अपनी डाइट में इन्वॉल्व करना चाहिए। इसके अलावा जैसे ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में विटामिन बी ट्वेल्व नहीं होता है, विटामिन सी भी लेना चाहिए। और ये जैसे हम आंवला, अमरूद, संतरा, नींबू में काफ़ी मात्रा में विटामिन सी पाया जाता है। ये भी बॉडी में इम्यूनिटी डेवलप करने में बहुत हेल्पफुल रहता है। तो इस तरह से सभी विटामिन्स का अपना अपना रोल होता है और Adolescent Girl को अपनी डाइट में विटामिन पर्याप्त मात्रा में लेने चाहिए। मिनरल्स, फर्स्ट है calcium and iron intake is very important in addition to zinc, magnesium, iodine and selenium. यानी सबसे इम्पॉर्टेंट जो है मिनरल्स में कैल्शियम जो है वो उनको पर्याप्त मात्रा में लेना चाहिए और इसके साथ में आयरन भी। यदि जिंक और जिंक, मैग्नीशियम और आयोडीन एंड सेलेनियम यदि उनके आहार में नहीं है तो इतना के कंपैरिजन में उनको कैल्शियम आयरन बढ़ाना चाहिए। Calcium is essential for rapid growth of bones, completion of dentition at peak.
यानी कैल्शियम जो है वो ग्रोथ के लिए, निर्माण के विकास के लिए आवश्यक होता है और यदि किसी भी कारण से इस अवस्था में कैल्शियम नहीं मिल पाता है तो अस्थियों का विकास ठीक प्रकार से नहीं होता है, उनकी ग्रोथ कम हो जाती है। जो गर्ल्स या बॉयज़ हैं, मेनली हम यहाँ गर्ल्स की बात कर रहे हैं, तो उनकी हाइट नहीं बढ़ पाती है। और आईसीएमआर के अनुसार 500 से 600 मिलीग्राम पर डे कैल्शियम उनको आवश्यक रहता है। ये दूध, दूध से बने हुए पदार्थ, भोज्य पदार्थ जैसे पनीर, मक्खन, बटर, छाछ, इन सब में मिलता है। इसके अलावा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स भी कैल्शियम के अच्छे सोर्स होते हैं। नेक्स्ट है आयरन। आयरन जो है जैसे ही मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट होता है, यानी मेंसेस स्टार्ट होता है, उसी समय से बॉडी से ब्लड निकलने लगता है और रक्त निकलने से शरीर में आयरन की कमी हो जाती है और उसके कारण से एनीमिया रोग भी हो जाता है। तो इस अवस्था में, किशोरावस्था में लड़कियों को आयरन की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है क्योंकि उनकी बॉडी से ब्लड लॉस हो रहा होता है। तो इसके लिए उनके आहार में mainly iron rich food include करने चाहिए और एक किशोर लड़की के लिए 28 to 30 gram per day iron की आवश्यकता होती है। ये आयरन की आवश्यकता ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स यानी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स में पालक, मूली के लीफ, गाजर के पत्ते, धनिया, बथुआ, चौलाई, सरसों का साग, इसके अलावा लीवर, गुड़, तिल, ये सारे के सारे जो है गुड सोर्सेस होते हैं आयरन के, इनको अपनी डाइट में इन्वॉल्व करना चाहिए। नहीं, और कैल्शियम के लिए उनको मिल्क और मिल्क से अदर मिल्क और मिल्क पे के बाय प्रोडक्ट्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करना चाहिए। आयरन की डेफिशिएंसी से एनीमिया हो जाता है, जो कि एक बहुत कॉमन न्यूट्रिशनल डिसऑर्डर है Adolescent Girls में। और क्योंकि यदि इनका एडिक्वेट, यदि वो पर्याप्त मात्रा में या जो है सफिशेंट मात्रा में अपनी डाइट में iron rich food, iron rich food के लिए यानी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स यदि यूज़ कर रही हैं तो किसी भी तरह की कमी नहीं होती है। लेकिन यदि नहीं यूज़ कर रहे हैं तो श्योरिटी है कि एनीमिक हो सकते हैं और जब एनीमिक होती हैं तो उसकी बॉडी में दूसरे कॉम्प्लिकेशंस भी आने लगते हैं। इसके अलावा यदि एनीमिया है या पर्याप्त मात्रा में नहीं ले रही हैं तो वीकली उनको आयरन रिच जो टैबलेट्स हैं या जो भी सप्लीमेंट्स जो हैं वो उनके आहार में देना चाहिए, जिससे कि एनीमिया ना हो सके। तो thank you. और इसी तरह से मेनली किशोरावस्था एक बहुत महत्वपूर्ण अवस्था है और उस इस अवस्था में यदि पर्याप्त मात्रा में पौष्टिक आहार, यानी जो उनका लाइफस्टाइल है, जो उनकी वर्क कल्चर है, जैसा उनका एनवायरमेंटल कंडीशन है, जिस एनवायरनमेंट में वो रह रहे हैं, उसके अकॉर्डिंगली उनको संतुलित आहार देना चाहिए, क्योंकि संतुलित आहार जो है वो पूरे जीवन का एक आधार स्तंभ का काम करता है और किसी भी व्यक्ति की अंदर की ऊर्जा, उसकी ग्रोथ और उसकी बॉडी को डेवलप करने के लिए, उसको मेंटेन करने के लिए जो है बिल्कुल बैलेंस्ड डाइट जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। किसी भी कारण से यदि वो व्यक्ति वो जो किशोरी जो है खाने में बैलेंस डाइट अपनी किशोरावस्था के अकॉर्डिंगली नहीं ले पाती है तो उसको कई तरह की प्रॉब्लम्स हो जाती है और मेनली एनीमिया होने की ग्रोथ तो रुकती ही रुकती है, स्पेशली एनीमिक हो जाती है और उसके मेंस्ट्रुअल साइकिल में भी प्रॉब्लम आने लगती है। स्किन जो है बॉडी पर्सनैलिटी डिफॉर्मिटी भी डेवलप होने लगती है। तो गर्ल्स, आप लोग सभी अपनी डाइट पे फोकस करें, सभी न्यूट्रिशनली रिच डाइट लें, क्योंकि अभी आपकी बॉडी कैसी डेवलप होगी वो आपका एडल्टहुड आपका कैसा होगा वो सारा का सारा उसके ऊपर डिपेंड रहेगा। Thank you girls.